Hello everyone, welcome to Utkarsh classes. This is particularly a short video for this rule 267। आजकल काफ़ी ज़्यादा चर्चा के अंदर है और हमने the hindu analysis के अंदर भी ना रूल 267 के बारे में बात की थी। ये Rajya Sabha का रूल 267 है, इसके बारे में बात की थी। थोड़ा सा और हम लोग ना कॉम्प्रिहेंसिवली बात कर लेते हैं, क्योंकि legal current affairs की बात करें चाहे करंट अफेयर्स की बात करें, दोनों में से किसी एक पर्टिकुलर सेगमेंट के अंदर ना ये आपका पूछा जा सकता है। और वैसे भी आपको ना करंट अफेयर्स के हिसाब से इस रूल का पता होना जरूरी है। तो शुरू करते हैं हम लोग रूल, रूल 267 ऑफ Rajya Sabha. सबसे पहले जो हम लोगों ने यहाँ पे, अ, मटेरियल उठाया है उसके लिए मैं बताऊंगा कि हिंदुस्तान टाइम्स से हमने, अ, सपोर्ट लिया है। हिंदुस्तान टाइम्स में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन्ड था, the hindu के अंदर इतना अच्छे से एक्सप्लेन्ड नहीं था और मुझे लग रहा था कि थोड़ा सा बच्चों को इस बारे में पता होना जरूरी है। तो सबसे पहले, अ, इस पूरे सेगमेंट के अंदर ना क्वेश्चंस कुछ पूछे जाएंगे और उसके बाद में उसके आंसर्स दिए जाएंगे। तो, अ, मोस्टली काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं हमने the hindu analysis वाले सेगमेंट के अंदर कर ली थी, जो सुबह 10 बजे हमारा होता है, अ, सेगमेंट, लाइव सेगमेंट होता है। पर फिर भी देख लेते हैं यहाँ पे India China border row, rule 267 of the Rajya Sabha is in focus, what is it? आखिर ये है क्या? आपको पता होगा अभी दिसंबर के अंदर ही रिसेंटली इंडिया और चाइना इनके सोल्जर्स के बीच में ना, अ, तवांग रीजन में, तवांग रीजन में स्कफल हुआ, झड़प हुई। स्कफल हुआ मतलब झड़प हुई। आपको मैं बता दूं इंडिया चाइना बॉर्डर पे ना कभी बंदूकें नहीं चलती है, क्योंकि हमने एग्रीमेंट कर रखा है तो उसके हिसाब से बंदूकें नहीं चलती है। हम लोग एक बार 1962 के अंदर वॉर लड़ चुके हैं, 1962 के अंदर वॉर लड़ चुके हैं और एक छोटी सी वॉर ना हम लोग 1967 के अंदर भी लड़ चुके हैं। ये बहुत छोटी सी एक वॉर थी और 1967 वाली वॉर को हम लोग कह सकते हैं एक तरह से कि हम लोगों ने जीत ली थी। 1962 वाले में हम लोगों ने सरेंडर किया था, हम लोग हार गए थे। तो ये वॉर सबको पता है, ये वॉर तो सबको पता होगी। अब धीमे धीमे हमारे क्लैशेज ना, आप अगर लद्दाख रीजन देखते हैं या फिर अरुणाचल प्रदेश का रीजन देखते हैं या फिर थोड़ा बहुत उत्तराखंड का रीजन भी देखते हैं ना, चमोली डिस्ट्रिक्ट वगैरह जो जगह है, वहां पे, अ, चाइना जो है इंडियन जो, अ, बॉर्डर्स हैं उनको कई बार इन्फ्रिंज करता है। तो अब क्या है, पिछले कुछ टाइम से ना, चाहे हम लोग, अ, पिछले साल अप्रैल की बात करते हैं उस टाइम का हो, या फिर पेंगोंग लेक का जो मैटर था, या फिर अभी का जो तवांग रीजन वाला जो मैटर है, यहाँ पे ना हम लोग लड़ाई जब करते हैं, हम लोग क्या मतलब वही लोग मेनली लड़ाई करते हैं, थोड़ा सा एग्रेशन उनके अंदर ज़्यादा है, हमारे वाले तो पीट के भगा देते हैं उन्हें। तो जब लड़ाई होती है तो हाथ पैर डंडों से लड़ाई होती है। तो यहाँ पे वापस से लड़ाई हुई, हमारे 8-9 सोल्जर जो थे वो इंजर्ड हुए, उनके काफ़ी सारे इंजर्ड हुए। इस बार कोई मरा नहीं है, पर इंडिया चाइना बॉर्डर रो जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, नेशनल इंपॉर्टेंस का मुद्दा हो जाता है। तो Rajya Sabha आपको पता होगा अपर हाउस कहलाता है। Rajya Sabha क्या कहलाता है? Upper house of parliament.
Upper house of parliament. तो यहाँ पे अभी जो ऑपोजिशन लीडर्स हैं, ऑपोजिशन है वो डिमांड कर रहा है कि इंडिया चाइना रो के ऊपर हमें बातचीत करनी चाहिए, हमें डिबेट करनी चाहिए, हमें भी जानने का अधिकार है कि आखिर आखिर जो गवर्नमेंट है वो कौन से स्टेप्स यहाँ पे उठा रही है। तो हम लोग लाइन बाय लाइन चलते हैं, आपको एकदम समझ में आ जाएगा। The rule gives special power to Rajya Sabha. ये जो रूल है, रूल कौन सा, 267, ये Rajya Sabha को स्पेशल पावर देता है कि हम लोग सस्पेंड कर सकें पूरे दिन में जो काम होने वाला है उस चीज को, कि आज Rajya Sabha में जो जो काम होने वाला है ना उसको साइड में रख दो। आज हम लोग सिर्फ क्या बात करेंगे, जो मुद्दा उठाया गया है रूल 267 के अंदर उसके ऊपर बात करेंगे। अभी हाल फिलहाल मुद्दा कौन सा है, इंडिया चाइना बॉर्डर रो। सैकड़ों पिटीशन, सैकड़ों एप्लीकेशन जो है आ, हमारे जो चेयरमैन है Rajya Sabha के जगदीप धनखड़, वाइस प्रेसिडेंट जो होते हैं वो एक्स ऑफिशियल चेयरमैन होते हैं Rajya Sabha के, उनके पास में गई है और बार बार 267 के अंदर जो पिटीशन जारी है जगदीप धनखड़ उन्हें स्टक डाउन कर दे रहे हैं। तो उसी के ऊपर यहाँ पे चर्चा हो रही है। बोन ऑफ कंटेंशन जो है वो बना हुआ है Rajya Sabha के अंदर, सुन क्यों नहीं रहे हैं हमारी बात। ऑपोजिशन बार बार जो है ना कई बार वॉकआउट भी कर चुका है कि हमारी बात सुन क्यों नहीं रहे हैं। The rule book is usually not of interest to observers of India's parliamentary politics. Generally ये जो है ना नोटिस में नहीं आता ये rule, but in this winter session, अभी जो विंटर सेशन चल रहा है, rule 267 of the upper house has gained traction among lawmakers and observers. अब देखिए इसके ऊपर ना काफी ज्यादा बात होने लगी है। क्यों बात होने लगी है? बार बार जो Rajya Sabha के चेयरमैन है, Rajya Sabha चेयरमैन है, इसे स्टक डाउन कर रहे हैं। तो अब हमारे पास में कोई पावर बच जाती है क्या? जब नहीं सुनेगा कोई तो हम डिबेट कैसे करेंगे, और डिबेट तो हमें करवाना पड़ेगा, नेशनल इंपॉर्टेंस की चीज है। रूल 267 के बारे में मैंने आपको बता दिया है। कोई भी मेंबर जो है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट Rajya Sabha का है, वो क्या कर सकता है, लिखित रूप में एक एप्लीकेशन दे सकता है अपने चेयरमैन को, वाइस प्रेसिडेंट जो चेयरमैन होते हैं, चेयरमैन से कह सकता है कि रूल 267 के अंडर मेरी बात को सुना जाए। और हम लोग क्या चाहते हैं, जो रूलिंग पार्टी है और जो अपोजिशन पार्टी है, हम लोग कुछ क्वेश्चन पूछेंगे, उसका जवाब हमें जो रूलिंग पार्टी है वो यहाँ पे दे दे। इतनी सी बात होती है। तो यही है हमारा रूल 267, यहाँ पे अच्छे से लिखा हुआ है, आप चाहे तो इस वीडियो को पॉज करके इसे पढ़ सकते हैं। Why this rule has become important, अभी ये इंपॉर्टेंट क्यों हो गया है? इंपॉर्टेंट इसलिए हो गया है ना कि देखिए, अगर हम Rajya Sabha की एक दिन, एक दिन के अंदर बहुत सारी प्रोसीडिंग्स होती है, Rajya Sabha बहुत बड़ी चीज है, है ना, हमारा अपर हाउस ऑफ पार्लियामेंट है, तो वहां पे आज के दिन क्या-क्या होने वाला है ये प्री डिसाइडेड रहता है, प्री डिसाइडेड रहता है। क्वेश्चन आवर होगा, जीरो आवर होगा, उसके बाद में ये मोशन आएगा, वो मोशन आएगा, ये सारी चीजें जो है Rajya Sabha के अंदर चलती रहती है। अगर मैं ये सारी चीजों को पूरे मतलब बिजनेस ऑफ डे है, बिजनेस ऑफ डे है इसको खत्म कर देता हूं, इसे कह देता हूं कि आज हम लोग कोई और बात नहीं करेंगे। 267 के अंदर जो मुद्दा आया है, जो मोशन पास किया गया है, जिस चीज के ऊपर डिबेट करनी है, इस मोशन पे हम लोग डिबेट करेंगे, इस पे हमें जवाब देखना है। तो इसका मतलब पूरा जो देश है, पूरे देश के लिए उस दिन का वो मुद्दा जो है सबसे बड़ा हो जाएगा। इसीलिए ये जो रूल है ये इतना इंपॉर्टेंट बन गया है। Clear? Next, is rule 267 the only way to raise important issues in the house? क्या ये 267 ओनली वे है? 267 के अंदर ही हम लोग कोई चीज पूछ सकते हैं गवर्नमेंट से? क्या ऑपोजिशन जो है ओनली 267, रूल 267 के अंदर ही पूछ सकता है? तो ऐसा नहीं है। इसके अलावा हमें जीरो आवर मिलता है, जीरो आवर मिलता है, जिसके अंदर जो कंसर्न्ड मिनिस्ट्री है वो ओरल या फिर रिटन रिप्लाई दे सकती है। क्लियर? दूसरा हमारा होता है क्वेश्चन आवर होता है। दूसरा क्या होता है? क्वेश्चन आवर होता है। इसके अंदर भी सिंपल यही होता है, रिप्लाई दिया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, रिप्लाई दिया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा या फिर कंसर्न मिनिस्ट्री के द्वारा जो क्वेश्चन रेज किए जाते हैं उसके ऊपर, जो क्वेश्चन रेज किए जाते हैं उसके ऊपर। ठीक है, तो ये दो चीजें तो हमारे पास में है। इसके अलावा स्पेशल, अ, स्पेशल मोशन भी लाया जा सकता है। इसके अलावा क्या होगा, स्पेशल मोशन भी पास किया जा सकता है जब हम गवर्नमेंट से किसी चीज के ऊपर जवाब चाहते हैं। पर यह सब होने के बावजूद, ये सब होने के बावजूद क्यों सिर्फ रूल 267 के ऊपर ही स्ट्रेस दिया जा रहा है? क्यों क्वेश्चन आवर में ये नहीं पूछा जा रहा, क्यों जीरो आवर में ये नहीं पूछा जा रहा, क्यों अलग से मोशन पास नहीं किया जा रहा है? तो इसका कारण सिंपल सा इतना है क्योंकि इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है। जो हमने यहाँ पे इंपॉर्टेंस वाला सेगमेंट देखा था ना कि ये रूल इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, तो इसीलिए इंपॉर्टेंस है। ऐसा नहीं कि इंडिया क्या है, एक डेमोक्रेटिक कंट्री है। अब इंडिया की Rajya Sabha के अंदर, लोकसभा के अंदर क्या चीजें हो रही है ये पूरी दुनिया भी देखती है। ऐसा नहीं कि सिर्फ हम ही लोग देखते हैं, बाकी दुनिया भी देखती है। अब पूरी दुनिया देखेगी कि अच्छा, इंडिया ने आज अपने सारे काम को खत्म कर दिया और सिर्फ एक मुद्दे के ऊपर बात की, तो ये तो बहुत बड़ी चीज होगी। आज मतलब इंडिया के लिए इतना बड़ा मुद्दा है कि हम लोग 15 क्वेश्चन जो क्वेश्चन आवर में ले सकते हैं, 7 मोशंस कर सकते हैं, उन सब के अलावा हमने सबको यहाँ पे क्या किया, सस्पेंड कर दिया और एक मुद्दे के ऊपर डिबेट की। तो ये चीज ना यहाँ पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बना देती है इस चीज को कि ये जो नेशनल इंपॉर्टेंस वाला मुद्दा है, ये जो नेशनल इंपॉर्टेंस वाला मुद्दा है, इसके लिए सारे के सारे बिजनेस ऑफ द डे को सेट असाइड कर दिया जाएगा। इतना बड़ा मुद्दा है, इसीलिए 267 के ऊपर ऑपोजिशन जो है वो ज्यादा, रूल 267 के ऊपर ऑपोजिशन ज्यादा स्ट्रेस दे रहा है। ठीक है, चलिए करंट कंट्रोवर्सी क्या है? करंट कंट्रोवर्सी ये है कि जगदीप धनखड़ जो है ये खुद कह, कह चुके हैं कि ये बहुत दुखद है कि मैं आपके क्वेश्चंस को नहीं ले पा रहा हूं। It is a painful duty for me that not only the rule is outraged, no attention whatsoever has been laid on the rule. ये सब यहां पे कह रहे हैं जगदीप धनखड़ साहब खुद, और फिर उसके बाद में भी स्ट्रक डाउन कर दे रहे हैं। The notices are drawn in a manner as if the rule doesn't exist. जो नोटिसेज हैं वो ऐसे ड्रॉ किए जा रहे हैं जैसे कि ये रूल एग्जिस्ट ही नहीं करता, पर उसके बाद भी ये स्टक डाउन कर रहे हैं। क्यों स्टक डाउन कर रहे हैं? तो यहाँ पे जो लॉ मेकर्स हैं या फिर जो ऑब्जर्वर्स हैं बहुत यहाँ पे कीनली एकदम मतलब करीने से देख रहे हैं कि आखिर इस 267 रूल के होने का फायदा क्या है जब उसे इंपोज ही नहीं करवाया जा सकता है। एक और चीज आपको बता दें, 1990 से लेके 1990 से 2016 तक, 2016 तक अभी तक 11 बार ऐसा हो चुका है, 11 टाइम्स रूल 267, रूल 267 को इन्वोक किया गया है। रूल 267 को इन्वोक यहां पे किया गया है। और लास्ट टाइम कब किया गया था? लास्ट टाइम कब था? 2016 के अंदर। इस टाइम में हामिद अंसारी जो है, हामिद अंसारी ये वाइस प्रेसिडेंट भी थे, और आपको पता है वाइस प्रेसिडेंट ही क्या होता है, चेयरमैन ऑफ Rajya Sabha. तो इन्होंने अलाउ किया था 2016 के अंदर डीमोनेटाइजेशन के ऊपर, डीमोनेटाइजेशन के ऊपर डिबेट को, कि डीमोनेटाइजेशन पे चलो बात करते हैं। डीमोनेटाइजेशन क्या था आपको पता होगा, 2016 के अंदर ना 8 नवंबर 2016 को क्या हुआ था, 500 और 1000 के जो नोट है उन्हें डीमोनेटाइज कर दिया गया था, उनका लीगल टेंडर जो है वो वापस ले लिया गया था। तो इसलिए उस मुद्दे के ऊपर डिबेट हुई थी। अब इनके बाद में वेंकैया नायडू आते हैं। वेंकैया नायडू 5 साल यहाँ पे वाइस प्रेसिडेंट रहते हैं और Rajya Sabha के चेयरमैन रहते हैं। उन्होंने रूल 267 के ऊपर एक भी पिटीशन को एक्सेप्ट नहीं किया, और अभी हाल फिलहाल जो हमारे जगदीप धनखड़ साहब हैं उन्होंने भी अभी तक तो नहीं किया, उनको आए हुए टाइम ही कितना हुआ है, बट हाँ अभी तक तो नहीं किया है। यहां पे यही है, has the rule been used even once. Once क्या, हमने 1990 से लेके 2016 तक देखा कि 11 टाइम हुआ है, 11 टाइम्स हुआ है। हम लोगों ने यह भी देख लिया कि 2016 में, 2016 के अंदर रूल 267 इंपोज किया गया था लास्ट टाइम, आखिरी बार, आखिरी बार हमने इसी के ऊपर देखा था। किस, कौन सा मुद्दा था? डीमोनेटाइजेशन ऑफ करेंसी का मुद्दा था। ठीक है, तो आई होप आपको रूल 267 ना अब तक बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आप इसके बारे में और ज्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताएं, और कोई दूसरा टॉपिक अगर आप चाहते हैं कि इसके ऊपर वीडियो बने तो उसके लिए भी आप मुझे कह सकते हैं। तो आई होप आपको समझ में आएगा रूल 267। ऐसे ही मुद्दों के लिए हमारे साथ में जुड़े रहें। फिर मिलते हैं हम लोग, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।